Hello guys, we are back with another pre market analysis video. Hope आप सभी का आज का trading सेशन अच्छे से गया होगा। ओके, बोल सकते हो कि मार्केट ने अच्छा खासा जो भी हमारा व्यू था उसे अच्छे से रिस्पेक्ट करा है। एक ही trade था जिसमें हम कॉस्ट के आसपास निकले थे, अदरवाइज जितने भी trade हमने बीएन में trade आपके साथ शेयर किए थे मोस्टली सभी में हमारा target one, target two, target three almost सभी टारगेट्स अचीव होते हुए आज के दिन में हमें दिखे हैं, राइट। तो आज हमें एक अच्छा खासा बोल सकते हो कि स्टार्टिंग में गैप डाउन देखने को मिला 480 पॉइंट्स का स्पॉट में और ढाई सौ तीन सौ पॉइंट फ्यूचर्स में। ओके, तो उसमें ही अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया था। उसके बाद वन साइडेड रैली आप बोल सकते हो स्टार्टिंग से ही इतना ये मोमेंटम भी आप गिनोगे तो चार सौ आई थिंक चार सौ से चार सौ तीन सौ से चार सौ पॉइंट का कुछ मोमेंटम हमें नीचे की साइड में देखने को मिला। उसके बाद थोड़ा बहुत साइडवेज यहाँ पर मार्केट होता हुआ दिखा। इफ किसी ने हमारा जो भी लास्ट वाला सेकंड लाइव वीडियो भी अटेंड करा होगा ना, लाइव सेशन, तो उसमें भी बोला था मैंने कि मार्केट ये बाउंस करा तो यहाँ का ये फिर साइडवेज होने का ट्राई कर सकता है ये वाली रेंज में, तो वही चीज हमें यहाँ पर देखने को मिली है। ओके, तो फ्रेश trade पी साइड के trade इफ यहाँ पर मतलब कई लेते, अभी एक हीरो जीरो हमने trade करा था, उसके अलावा इफ कोई भी फ्रेश एंट्री बनाते तो फिर वो वहाँ पे आप ट्रैप होने के चांसेस बढ़ जाते थे यहाँ पर, ठीक है। तो वो एक चीज आज देखने को मिलती, अदरवाइज अच्छे खासे trade हमने सभी जगह से आ, बोल सकते हो कि कैप्चर कर रहे थे, राइट। अभी यहाँ पर अभी के एक इंट्राडे में स्ट्रक्चर में प्राइस क्या बना रहा है कि एक ऊपर से ट्रेंड लाइन आ रही थी, तीन बार टेस्ट हुई थी और फोर्थ टाइम में यहाँ पर ब्रेकआउट देती हुई हमें आज के दिन में दिखी है। बट अभी हमने जो भी हमारा आ, बोल सकते हो कि बीटीएसटी किस साइड का प्लान किया है, आपको पता ही होगा पी साइड हम बैठे हैं बिकॉज अच्छा खासा एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना हुआ है मार्केट में। आप बोल सकते हो कि पिछले दिन भी और आज के दिन भी अच्छा खासा बोल सकते हो कि नेगेटिव स्ट्रक्चर मार्केट बनाया हुआ है। तो अभी क्या एक सिनारियो हो सकता है, इंट्राडे ट्रेंड तो थोड़ा बहुत हमें नेगेटिव होता हुआ दिख रहा है, तो जो भी ऊपर की साइड के या फिर बोल सकते हो कि जो भी बाइंग साइड के ब्रेकआउट्स होंगे ना, तो ब्रेकआउट को फेल होने का चांसेस बढ़ जाता है। ओके, तो ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट में भी कल फेल हो सकता है, ये एक Possibility कल के दिन में बन सकती है। ओके, और अदरवाइज आप यहाँ पर भी देखोगे कि मार्केट ने ये जो भी एक लेवल हमने बताया था उसके आसपास से बाउंस लेने का ट्राई किया, पर वो बाउंस भी फेल हो गया, फिर से ये बाउंस लिया वो भी फेल हो गया। अभी धीरे धीरे ये बाउंस लेते हुए प्राइस ऊपर जा रही थी, बट जो भी प्रीवियस स्विंग्स थे तो इसके ऊपर तो स्टिल वो हॉल्ट नहीं कर पाए या फिर ऊपर ब्रेकआउट नहीं दे पाया, राइट। तो अभी के लिए बोल सकते हो कि कोई भी स्विंग हाई अभी तक के लिए तो टूटे नहीं है, कोई भी रेजिस्टेंस ऊपर की साइड टूटा नहीं है, तो एक बियरिशनेस अभी भी मार्केट में बनी हुई है। ओके, तो वो एक चीज हम ध्यान में लेके चल रहे हैं, तो ये, ये वाला ब्रेकआउट फेल हो सकता है और मार्केट धीरे धीरे फिर से जो भी अपने डे लोस तक आ सकता है। और बोल सकते हो कि नीचे डे लोस के आसपास भी जाएगा तो ये नीचे 140 पॉइंट समथिंग की कुछ जगह अपने पास है नीचे, ठीक है। तो <coughs> एक बोल सकते हो और डीप या फिर बोल सकते हो थोड़ा बहुत और करेक्शन हम मार्केट से एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, क्योंकि अब देखने जाओ तो अभी किसी को किसी को की क्या बात है, मैं bank nifty की बात करते हैं, bank nifty को भी यहाँ से रिवर्स होना होगा या फिर बोल सकते हो कि ये जो भी कंटिन्यू ट्रेंड चल रहा है, ओके, इसका एक अच्छा खासा करेक्शन लेके फिर उसे रिवर्स होना होगा ना, तो वो वी शेप रिकवरी ऐसे नहीं दे देगा। ओके, ये नीचे आया है, यहाँ पर थोड़ा बहुत साइडवेज होगा, साइडवेज होने के बाद धीरे धीरे है ना वो हायर लो स्ट्रक्चर बनाएगा, ऐसे हायर लो स्ट्रक्चर, और एक कोई भी एक रेजिस्टेंस के आसपास वो अटकेगा और वो रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देकर फिर वो रिवर्स होगा, राइट। तो एक अक्यूमुलेशन फेज हमें देखने को मिलेगा, उसके बाद ही market accumulation in the sense के जो भी रेंज बाउंड एक मूवमेंट आएगी, ओके, तो वो एक फेज देखने को मिलेगा, उसके बाद ही वो रिवर्स होगा, ऐसे ही तुरंत ही वो रिवर्स नहीं हो जाएगा, राइट। तो ये जो भी दो दिन से एक नेगेटिविटी बनी हुई है, इसका ये, ये एक प्रॉफिट बुकिंग बोल सकते हो, आज एक्सपायरी भी थी उसकी वजह से, तो एक और एक डिप और बोल सकते हो कि थोड़ी बहुत और प्रॉफिट बुकिंग हम नीचे की साइड या फिर करेक्शन नीचे की साइड हम एक्सपेक्ट करके चल रहे कि मार्केट देगा, राइट। और फ्यूचर्स के चार्ट में अभी एक चीज क्या दिख रही है कि स्पॉट में तो नहीं पता, बट एक छोटा सा गैप यहाँ पर है। अभी ये गैप या स्पॉट में भी दिख रहा है या नहीं दिख रहा वो चीज मेरे को नहीं पता, बट प्राइस यहाँ तक आ सकती है और यहाँ से फिर रिवर्स कर सकती है, वो एक चीज देखने को मिल सकती है कल के दिन में, ठीक है। एज पर जो भी मुझे चार्ट अभी दिख रहा है उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। अभी स्पॉट की पता, स्पॉट का नहीं पता, मैं तो स्पॉट पे नहीं जाते। <clears throat> तो अपने पास नीचे इफ मार्केट फ्लैट या फिर flat to gap down open होता है तो नीचे की साइड क्या सिनेरियो बन सकता है, तो उसकी बात करते हैं। चलो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो भी क्लोजिंग प्राइस है, क्लोजिंग प्राइस से अपने पास नीचे तीन सौ, एक सौ चालीस पॉइंट की जगह नीचे है, तो जो भी 45 450 का एक नीचे का लेवल, ओके, 45,450 एक अपना फर्स्ट सपोर्ट लेवल हो जाएगा, क्योंकि ये आज का डे लो है, ओके। उसके बाद इफ ये डे लो के आसपास क्या प्राइस एक्शन सिनेरियो बनाता है, इफ ये डे लो भी ब्रेक करके फिर पुल बैक देके फिर से स्टार्ट करता है ना नीचे जाना, तो ये 45 300, 45,300 तक इजीली आ जाएगा, ओके। फिर ये जो भी गैप एरिया एक फील हो जाएगा, यहाँ पर फिर हम देखेंगे कि मार्केट क्या प्राइस एक्शन बना रहा है। यहाँ पर इफ ये बिल्डअप बना रहा है या फिर होल्ड करके धीरे धीरे ऊपर निकलना स्टार्ट करेगा, तो फिर यहाँ पर हम दूसरा मतलब trade प्लान करेंगे जो भी प्राइस एक्शन दिख रहा है उसके हिसाब से, ठीक है। तो स्टार्टिंग का एक फेज आपको पता चल गया, स्टार्टिंग में इफ मार्केट ओपन होगा फ्लैट या फिर फ्लैट टू गैप डाउन, या फिर ओपन होते ही वो धीरे धीरे नीचे स्लाइड करना स्टार्ट करेगा, तो फर्स्ट उसका डे लो जो भी 45 450 और वो भी टूटेगा तो फिर 45 300। तो हमारे पास नीचे दो लेवल्स में लेके चल रहा हूं अभी के लिए तो, ओके। और उसके ऊपर इफ प्राइस निकलना स्टार्ट करेगा ना, तो अपना क्लोजिंग प्राइस से जो भी आज का जो भी डे हाई है उसका, या फिर डे हाई वाले स्विंग्स है, तो वो स्विंग वाला एक पूरा बफर एरिया मैंने लिया है एक रेजिस्टेंस के लिए, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस अपने पास 200 पॉइंट ऊपर है, ओके। तो क्लोजिंग से 200 पॉइंट ऊपर एक रेजिस्टेंस एरिया है अपने पास, या फिर जहां पर प्राइस बोल सकते हो ये जो भी ऊपर से रिजेक्शंस बताए थे, ये वाली एक कैंडल है और ये दूसरा एक पिन बार कैंडल है। तो ऐसी जो भी ऊपर से रिजेक्शन वाली कैंडल्स है ना, तो ये एक अपना रेजिस्टेंस एरिया हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से प्राइस ने वन साइडेडली एक डे लो दिया है हमें। ओके, तो ये एक अपना सप्लाई जोन हो जाएगा। तो यहाँ पर बोल सकते हो कि मार्केट इफ उसे गैप अप या फिर फ्लैट टू गैप अप ऊपर होके ऊपर जाना स्टार्ट करेगा तो ये प्रीवियस डे हाई तक के टारगेट्स अच्छे से दे सकता है। ओके, तो अभी के लिए तो मतलब एक न्यूट्रल सा मतलब मैं आपको एनालिसिस शेयर कर रहा हूँ, बिकॉज मार्केट में हमेशा हमें मतलब न्यूट्रल रहना चाहिए। अपना जो भी एनालिसिस या फिर बोल सकते हो व्यू है वो तो ठीक है, बट हमें दोनों साइड की अपॉर्चुनिटीज के लिए रेडी रहना है, राइट। इफ मार्केट ऊपर चला जाता है या फिर बोल सकते हो कि आज के डे क्लोज के ऊपर ओपन होता है और लगता है कि हमें वो ऊपर जाएगा, तो फिर हमारा जो भी पी साइड की पोजीशन है वो काट के फिर हम सी में बैठ जाएंगे, ठीक है। तो मतलब सिंपल सी चीज है, जो दिखेगा वही trade करेंगे। ओके, माइंडसेट नहीं, जो दिखेगा मतलब जो प्राइस एक्शन दिखेगा वही trade करना है हमें, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम मतलब पी साइड बैठे हैं तो पी साइड ही trade करेंगे, ऐसा कुछ चीज नहीं होती। जो भी दिख रहा है, जो भी मार्केट हमें दिखाएगा वही चीज हम trade करेंगे, ठीक है। तो ऊपर जाए, ऊपर की साइड जाएगा तो हमारे पास एक आज का डे हाई वाला एरिया यानी कि फोर्टी फाइव एट हंड्रेड वाला एरिया, ठीक है। तो बोल सकते हो ऊपर 200 पॉइंट की जगह है हमारे पास, 200 से 220 पॉइंट पकड़ के चलिए, 45,800 एक अच्छा लेवल हो जाएगा हमारे लिए अपर रेजिस्टेंस के लिए। फिर यहाँ पर हम देखेंगे कि मार्केट यहाँ पर क्या कर रहा है। इफ ये यहाँ पर थोड़ा बहुत डबल टॉप बना के थोड़ा बहुत नीचे आना चालू करेगा ना, तो प्राइस एक ये वाला रेंज बना सकता है कि यहाँ पर मतलब थोड़ा एक दो दिन तीन दिन यहाँ पर trade कर सकता है, राइट। तो वो एक चीज भी हो सकता है। अदरवाइज मार्केट को ये वाला लेवल भी तोड़ना होगा ना, तो वो यहाँ पर बोल सकते हो कि बिल्डअप बनाएगा और बिल्डअप बनाने के बाद ऊपर की साइड तोड़ के फिर ये जो भी ऊपर की साइड 45,950 या फिर बोल सकते हो कि 45,900, चलो ना सौ रुपए ऊपर ही ले लेते हैं। तो ये जो भी सौ रुपए ऊपर ये वाला एक रेजिस्टेंस एरिया है यहाँ पर, जहां पर कंटिन्यूस मल्टीपल टाइम उसने सपोर्ट लिया था, उसके नीचे आज खुला था। तो अभी ये इसके पास जाएगा तो इजीली तो इसे तोड़ेगा ही नहीं। 45,900 अच्छा खासा उसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। या फिर 920, चलो nine hundred, forty five nine hundred से 45,920, तो दो एक 20 पॉइंट का मैं बफर एरिया यहाँ पर लेके चल रहा हूँ। तो ये एक चीज ध्यान में रखिएगा, इसे मैं थोड़ा लॉन्ग यहाँ पर कर दिया। ओके, तो इफ प्राइस ऊपर जाता है, यहाँ पर हम देखेंगे प्राइस बिल्डअप बनाता है या फिर डबल टॉप बना के फिर से नीचे आता है। इफ ये ऊपर ब्रेक करेगा तो 45,920 वाला एक लेवल हमारे लिए एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस का काम करेगा। ओके, तो मोटा मोटी ऊपर की साइड हमें देखनी होगी तो कितनी जगह है यहाँ तक, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 300, 330, 320 पॉइंट, ठीक है। तो 300 से 320 पॉइंट की जगह हमारे पास ऊपर है और नीचे की साइड है हमारे पास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 240, 280। ओके, 140, 140 पॉइंट की दो जगह, मतलब यानी कि 280 पॉइंट। तो 300, 300 पॉइंट मोटा मोटी हम दोनों साइड लेके चल रहे हैं, ऊपर भी और नीचे भी। ओके, तो ये एक प्रॉपरली एक न्यूट्रल व्यू हो गया। उसके अलावा फिर ऐसा जो अभी आज के दिन तो इतना बड़ा गैप डाउन हो गया, अपन मतलब हर रोज थोड़ी अपने को ये चीज देखने को मिलेगी। तो एक चीज वहां पर भी हो जाएगी। अभी क्या चीज होती है कि मार्केट चालू trading सेशन में ना अच्छे खासे बोल सकते हो कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं तोड़ पाता, तो कोई बार वो ब्रेकआउट या फिर गैप अप या फिर गैप डाउन में वो तोड़ देता है। जैसे कि आज के दिन में हमें देखने को मिला, ये एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया था forty five nine twenty, nine twenty, nine hundred वाला, तो वो एरिया अच्छा खासा सपोर्ट था, बट वो ओवरनाइट ही टूट गया गैप डाउन गैप अप में, तो ये एक अलग ही सिनेरियो हो जाता है, राइट। तो कोई कोई बार बड़े गैप अप गैप डाउन हो जाते हैं तो वो थोड़ा बहुत सेंटीमेंट चेंज कर देते हैं। ओके, वो तो अ, मतलब सभी चीजें हम मतलब लाइव आते हैं तो उसमें आपको पता चल ही जाएगी। ओके, तो मेनली लेवल वाइज बात हो जाएगी, तो लेवल आपको मैंने यहाँ पर बता दिया, ऊपर दो लेवल नीचे दो लेवल, और ये ना एक बफर, बफर एरिया है 300 से 250 का। बट यहाँ पर देखेंगे ये वाला एक एरिया मैंने ऑलरेडी यहाँ पर ड्रॉ करके रखा है, बट ये जो 300 वाला लेवल है उसे आप ध्यान में रखिएगा, वो एक मेन इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा क्योंकि ये स्विंग्स है। ओके, ये स्विंग्स के बा-, बाद ही प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है। ओके, तो फोर्टी फाइव थ्री हंड्रेड एक इंपॉर्टेंट लेवल अपने लिए नीचे की साइड हो जाएगा। ओके, तो ये एक न्यूट्रल एनालिसिस था। ओके, अदरवाइज जो भी हमारा व्यू भी है वो भी हमने शेयर कर दिया है ऑलरेडी कम्युनिटी में कि हम थोड़ा बहुत और नेगेटिव साइड के लिए जा रहे हैं। ओके, क्योंकि ऐसा मतलब ऐसा कुछ प्रॉपर इंडिकेशन मार्केट ने हमें नहीं दिया है कि यहाँ से ही वो रिवर्स हो जाएगा। एक बार प्रॉपर बिल्डअप या फिर एक बार प्रॉपरली एक रेंज बन जाए या फिर रेंज का ब्रेकआउट देकर ये फिर से ऊपर जाना स्टार्ट कर देगा ना, तो उसके बाद फिर हम सी साइड में बैठ जाएंगे। तब तक के लिए बोल सकते हो कि आज के दिन में भी अच्छा करेक्शन आया, उसका ये थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग है और फिर वो थोड़ा बहुत नीचे और जा सकता है। फिर यहाँ पर देखेंगे ये जो भी एक रेंज मैंने आपको यहाँ पर बना के दी या फिर कल के दिन में जो रेंज बनेगी, तो यहाँ पर मार्केट क्या trade करता है उसके, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि ये यहाँ से रिवर्स होगा या फिर यहाँ से फिर से नीचे की साइड जाना स्टार्ट करेगा। ओके, तो कल का दिन हमें देखने के, अ, मतलब थोड़ा इंपॉर्टेंट डे होगा कि जो भी मार्केट ने ये वाला जो भी डिप लिया है वो डिप कंटिन्यू होगा या फिर ये वाले कोई एरियाज में से ही मतलब वो, अ, ऊपर की साइड फिर से, अ, रिवर्स करना स्टार्ट करेगा। ओके, क्योंकि आप यहाँ पर भी देखोगे तो ये एरिया से ही इसने मतलब एक करेक्शन लिया, फिर यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट किया, तो ये एक एरिया अपना इंपॉर्टेंट एरिया हो जाएगा। इफ ये थोड़ा बहुत नीचे भी आता है, ठीक है, ठीक है, तो वो अपने फेक ब्रेकडाउन में, फेक ब्रेकडाउन में गिनेंगे कि मार्केट ने क्या किया, नीचे की साइड का द-, वो दिखाया, अ, ब्रेकडाउन, और इसके बाद थोड़ा बहुत बिल्डअप बना के फिर वो ऊपर की साइड निकल गया। बट हमने मतलब पी साइड क्यों बैठे हैं कि थोड़ा बहुत और हम एक्सपेक्ट करें कि मार्केट नीचे की ओर जाए। ओके, तो अभी वो, वो फेक ब्रेकडाउन हो या कुछ भी हो, मतलब पी साइड, अ, हमने पोजीशन बनाई तो ऑब्वियस चीज है ना, वो हमें मतलब प्रॉफिट ही देगी, तो मतलब वही प्रॉफिट हम बुक करेंगे और देखेंगे कि मार्केट कल क्या क्या प्राइस एक्शन सिनारियो बनाता है। Okay, other thing gap up gap down तो मतलब फिर ग्लोबल इंडाइसेस भी हम देखेंगे क्या क्या चीजें आज के रात में हो रही है। ओके, बस आज के लिए इतना रखेंगे गाइस, होप आप सभी को ये चीज अच्छे से, अ, समझ में आई होगी। ओके, तो आज के लिए इतना ही guys, thank you so much, see you, मिलते हैं नेक्स्ट video में।